बिग बॉस के एक्स्ट्रा मसाला में sidharth shukla फिर से शहनाज की बात करते हुए नजर आते हैं। जब बाथरूम एरिया में गौहर सिद्धार्थ से ये पूछती है कि किस टाइप के लोग आपको पसंद है, किस टाइप के लोग आपको अट्रैक्ट करते हैं, उस पर sidharth shukla का साफ-साफ जवाब ये आता है कि वो पर्सनैलिटी, पर्सोना और कनेक्शन पर जाते हैं। और उस पर gauhar khan का दूसरा सवाल ये होता है कि किस टाइप की पर्सनैलिटी सिद्धार्थ को पसंद आती है। वही sidharth shukla फिर से ऑनेस्टली कहते हुए नजर आते हैं कि मुझे जो लोग ऑनेस्ट होते हैं, ट्रस्टवर्दी होते हैं, ऐसे लोग पसंद आते हैं। हालांकि sidharth shukla ने bigg boss 13 में भी सेम बात कही थी, अगर आपको याद हो, और आज फिर से उन्होंने सेम बात कही है। और ये जो ऑनेस्ट वाली बात कही है वो सिर्फ और सिर्फ लागू होता था bigg boss 13 में शहनाज को लेकर, जिससे साफ पता चलता है कि सिद्धार्थ कहीं ना कहीं शहनाज की ही बात करते हुए नजर आते हैं यहाँ। फिर gauhar khan उनसे डायरेक्टली पूछते हुए नजर आती है कि फिजिकली कैसे लोग आपको पसंद आते हैं, जिस पर कि sidharth shukla डायरेक्टली बोलते हैं कि फिजिकल अपीयरेंस उन्हें मैटर नहीं करता। फिर gauhar khan मेन मुद्दे में आकर sidharth shukla से एक ही सवाल करती है कि लास्ट सीजन में जो उनका कनेक्शन था वो क्या था, जिसमें कि sidharth shukla फिर से एक बार और छुपाते हुए कैमरा के सामने ये कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, उनको वो इसलिए पसंद आती थी, यानी शहनाज इसलिए पसंद आती थी क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा वल्नरेबल थी और जिस वजह से वो प्रोटेक्ट करते थे, और आज वो बहुत ही अच्छे दोस्त हैं। gauhar khan के इस सवाल से एक बात तो क्लियर हो जाती है कि sidharth shukla कहीं ना कहीं शहनाज को ही याद करते हुए कहते हैं कि उन्हें ऑनेस्ट लड़कियां पसंद आती है। वहीं दूसरी तरफ वो खुद ही ये बोलते हैं कि वो आज सिर्फ और सिर्फ दोस्त है। तो आपका क्या है कहना sidharth shukla का इस स्टेटमेंट पर? कमेंट कर आप अपने थॉट्स हम तक जरूर पहुंचाएं और ऐसे बिग बॉस के न्यू अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें।